आज मैं आपको पूरी बार थिंदी में बताने बाला हूँ क्योंकि ये बहुत इंपोर्टेंट है आपको चानने के लिए कि ये जो जीओ सिम के बारे में जो फ्रॉड चीजे अप्लोड हो रहे हैं यूट्यूब पे आज मैं इन सब के बारे में आपको अलर्ट करने बाला हूँ तो ये वीडियो ध्यान से देखिए और ध्यान से सुनिए फर्स्ट मेरे पास कुछ सवाल आए हैं मैं उनको देखके आपको एक एक करके जवाब देता रहूँगा तो पहली बात जो है क्या GeoSym 3G Phone में चल सकता है तो अगर मैं methodically कहूं तो नहीं यह नहीं चल सकता है क्योंकि GeoSym का जो available towers है जो ICs है वो 4G के through based है वो 3G या 2G Phone में नहीं चल सकते लेकिन mechanically अगर आपका phone बहुत पुराना हो गया है और आप उसे बदलने वाले हैं तो आप एक method try कर सकते हैं जो मैं बता रहा हूँ Firstly जो करना है वो है आपके phone का जो sim card slot होता है आपके phone के पीछे वाले site पे जहां पे आप sim card लगाते हैं उसे आप change कर सकते हैं service center पे जाके और आपके phone के पीछे जो motherboard होता है उसके अंदर एक network IC होता है उस IC को change करने के बाद उसे 4G में convert करने के बाद आप चला सकते हैं Geo Sim को अपने 3G handset पे लेकिन आपका processor आपका camera आपका RAM आपका display ये damage हो शकते हैं तो अगर आप ये risk लेना चाहते हैं तो लीजिए बढ़ना जाने लीजिए तो ये थी आप अगर आपका phone नया है आप नया नया ली है तो मैं कहूंगा कि मत कीचे आपका phone ऐसे ही खड़ाप हो जाएगा तो प्रीज इसके बाद में विचार कीजिएगा और अगर आप चाहते हैं कि आपका phone तो खड़ाप हो ही गया है आपको किसी भी तरह से Jio को इस्तिमाल करना है 31st of December से पहले तो आप ये method try कर सकते हैं पर ना जाने लीजिए सेकेंड बात क्या Jio कर सिम 2017 तक expand हो रही है नहीं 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 ये एक तम एक तरीके से fraud है अगर आपको कोई भी doubt है तो आप 198 अपने Jio सिम से call कीजिए करिब करिब 16 मिनिट लगते हैं कस्टेमर के आपको call receive करने में उनको पूछिए कि उनसे कि कोई offer आया है क्या नहीं वो आपको साफ साफ बता देंगे कि ऐसा कोई offer available नहीं है market पर और तीस्ती बात ये जियो offer welcome offer या preview offer का जो case है देखिए मैं आपको एक example देखेंगे बचा रहा हूं मेरे पास अभी एक पुराना application है जिसका नाम है geo join जो आप बदल के हो गया है geo 4g voice तो अगर मैं किसी third party app store से या फिर कोई website से geo join अगर पुराना application डाउनलर करना चाहूं तो उस application के अंदर तो geo join ही लिखा दिखाएगा वहाँ पे geo 4g voice कैसे लिखा दिखाएगा just the same अगर आप पुराना application डाउनलोड करेंगे माय जियो का कि 3.5 3.2.05 तो उसमें तो वह कोई system ही नहीं कि नीचे वह panel आया कि यह 4g भी तक देगा उसके बाद 118 kbps का speed आएगा तो आप अगर पुराना app डाउनलोड करेंगे तो उसमें तो यहीं दिखाएगा कि आपका जो offer है वह 4g भी तक हाइस speed limit नहीं है तो यह और एक बात जो है speed increases तो कही ऐसे fake videos upload हो रहे हैं YouTube पे कि वह बता रहा है कि आप जो speed है geo का वो increase कर सकते हैं उसे एकदम higher level पे लेकर जा सकते हैं कि ऐसे कोई बात नहीं है आप speed increase नहीं कर सकते हैं क्योंकि यह जो geo plants है यह plants wise software wise and यह जो हमारा towers होते हैं उसके basis आपको speed मिल जाए आप जिस एरिया पे है वहाँ पका speed range है ठीक है तो ऐसा कोई बात नहीं है कि आपको इस application को डाल के या फिर आपने mobile के किसी network settings को change करके आप speed increase कर सकते हैं और एक बात जो है एक important news है geo की तरब से geo ने broadband निकालने का एक स्विधा जो है वो launch करने वाला है geo कुछ तिनों में और broadband का सबसे lowest cost होगा वो है 400 रुपए 400 रुपए से आप कोई भी broadband connection ले शकते हैं geo का और एक और बात उभर के आई है कि geo के जो stores हैं बहां पे बहुत भीर हो रही है geo के जो executives है जो store में जो काम करते हैं उन्हें बहुत problem हो रही है उन्हें इसे face करने में इसलिए geo ने एक नए चीज़ लांच की है जो है online geo sim installation तो यह है क्या आप geo का sim सिर्फ online में आप register कर दीजिए आपका जो आधार का एक photo है और ऐसा कुछ information आपको बहां पे डालने पड़ागी तो आपका geo geo का sim जो है वो आपके घर में deliver हो जाएगा 5-6 दिन में लेकिन यह service अभी active नहीं हुआ है तो थोड़ा wait कर जाएए क्योंकि यह जल्द ही active होने बाला है और और एक important सबसे important बात अगर आप एक ebay user है ebay.in से आप अगर shopping करते हैं तो बहां से कोई भी geo file router या live का phone या फिर geo sim नहीं लेजिए क्योंकि यह जो ebay है यह geo ने इस ebay को prefer नहीं किया है कि यह geo का products बेज सके या फिर lyf का products बेज सके तो यह जो कर रहा है किसी दूसरे website से या फिर किसी दूसरे कोई third locator से यह खरीद रहा है खरीद के यहां पे बेज रहा है तो जिस पर आपको साइध work period ना मिले तो alert रहे है और यह जो मैंने specially जो तीन पॉइंट्स बताई जिय तो sim को 2017 तक expand नहीं किया जा सकता है ऐसा कोई plan नहीं है दूसरी बात जो welcome offer है वो welcome offer ही रहेगा उसका preview offer में convert नहीं कर सकते अगर यह ऐसे कोई ecosystem की हो तो वो अंजाने में की होगी वो नहीं जानता होगा इसलिए कि होई लेकिन आप आप जान गया है कि सच्छाई क्या है और तीसरी बाद आप जियो के speed को किसे भी network settings को change करके increase नहीं कर सकते तो इन बातों का ध्यान रखिए और उल्लू मत बनिये जो youtubers जो youtube videos आप देखना ही है वो आपको still उल्लू बना रहे हैं तो जाग ये खुद उल्लू ना बने ना दूसरों को बनाने दे अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो please like कीजिए शेयर कीजिए और अगर आपका कोई भी सवाल हो इस method पे या इस matter पे तो please नीचे जो comment box है वहाँ पे comment कीजिए मैं आपका हर मुश्किल हर दुविदा आशन करने क कोसिस करूंगा thank you ये वीडियो देखने के लिए जय हिंद बंदे मांतरम